हेलो फ्रेंग्स वेल्गम तो इस वीडियो इन दिस वीडियो वी अगिए टॉस्ट इंट्रोड़ाक्शन तुसी प्लस प्लस में डिरेक्ली उनिट नमर वन को स्टार्ट कर सकता था लेकिन मुझे इस अलगता है कि आपको पहले पाता होना चाहिए कि इस इस ट्री क्या है इस प्लस प्लस की इसने डेवलप किया क्या वह सब बेसिक तो मैं भी वह पॉइंट वाइस पॉइंट सा और नेक्स्ट वीडियो से में कवर करूंगा ओके सो उस पॉइंट के रिलेट सारे नोट्स सारा में प्लोइड करने वाला हो जस गूइन डिस्क्रिप्शन एन वाह पर फट्सक्रेप की लिंग है जोईन इट ओके जो पी वाइक्व में अगर वह कॉइंट आया है वह क्वेशन लूंगा आपको वह भी एक्पल्स करने वाला सारा मैं कवर करूंगा बस वीड विडियर्ण किस ने डेवलप किया तो C++ वस डेवलप बाई बजारने स्टॉप स्टॉप ना थोड़ा यूनिक है लेकिन आपको पता होना चीए का कोन दैनिस रिची लाइक इस वे C++ का कोने बजारने स्टॉप स्टॉप इन नाइंटीं सेवंट ने क्रीट किया था अट बेल लब्राटरीज ओके समझ मैं आया तो लेकिन नाइंटीं स्टॉप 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 को लगता है उसको एक नया लेंग्वेज बनाना है सी के जैसा फास्ट हो और ये लेंग्वेज बड़े से बड़े प्रोग्रेम लिख सके ओकी यूजिंग रियल लाफ अप्लिकेशन सी से आप रियल लाफ प्रोग्राम नहीं लिख सकते थे ओके सी प्लस प्लस के साथ आप रियल लाफ प्रोग्राम लिख सकते हैं उसका एक्सेटिंशन क्या है सी प्लस प्लस में सारा जो सी में है ना वो सारा सी प्लस प्लस में है और सी प्लस प्लस में बस नए कंसेट एड़ हो गया है तो सी प्लस प्लस इस एक्सेटिंशन ओफ सी ओके इतना बस कंसेटिंशन याद में रखो हिस्ट्री ओके ओरीजिन कैसे ओरीजिन हुआ देखो iPhone 15, right, iPhone 14 का as it is feature रहेगा और iPhone 15 में नए features आड़ हो गए होगे, वेस आई, C का extension को ने C++, C के सारे features C++ में है, और C++ में बस नए concept आड़ हो गए है, समझ में आया, okay, it was first called C with Classes, C++ को पहला नाम क्या था, C with Classes, because stop-strip added object-oriented features to C, C में, C programming language में बस stop-strip ने क्या आड़ किया है, नए object-oriented features को बस आड़ किया है, okay, समझ में है, basic thing क्या है, इसका developer कोन है, उसके बाद क्यू किया उसने, क्ये सी language उसको बनानी थी, क्या है basically C++, extension of C language, C language को extend करके उसका पहला नाम क्या था, C with Classes, okay, classes क्यों रखा था उसने पहले, ना, because object-oriented features एड़ किये थे, और object-oriented features के लिए हमें classes लगते है, इसलिए C with Classes, ऐसा नाम था, उसके बाद उसने change किया C++, okay, let's get started, when did C++ became officially, so in 1983, it was renamed to C++, okay, 1983, क्या कहते थे C++ को, C with Classes, 1983 को हमने, मतलब, उसने क्या नाम रखा, C++, अभी, प्लस-प्लस क्या है, प्लस-प्लस is the increment operator in C, C, increment-decrement operator हमने देखा था, वही, प्लस-प्लस यानि क्या है, increment operator, C में का, so the name means, improved version of C, C का improved version को ने, C++ है, समझ में आया, basic thing, कब officially बना C++, 1983, लेकिन कब उसने create किया था, 1979, समझ में आया, okay, now next, major features added, क्या-क्या उसने add किया, object-oriented features को add किया, कौन से-कौन से object-oriented features उसने add किया, देखो, classes and object को add किया, inheritance को add किया, polymorphism को add किया, encapsulation को add किया, function overloading, operator overloading, यह सब हम कर सकते हैं, और यह use करके, हम real-like problem solve कर सकते हैं, समझ में आया, यह आपको कोई रटा नहीं मारने का रहे था, ठीक है, बस समझ लो, बस मैं आपको समझा रहा हूँ कि क्या है C++, कैसे हुआ, यह आपको रटा नहीं मारने का, और कौन सा भी thing रटा नहीं मारने का होता, समझ के लिए बस, तो यह सारे functions है ना, यह हम सीखने वाले हैं, पहले चाप्टर में, यह features में सब ही हम सीखेंगे, यह क्या है basically, next, standardization, in 1998, the first official standard was released, standard means, so standardization मतलब क्या, first release कब किया हुसे, so it was released in 1998, okay, so मतलब versions होते हैं, update जिसे होता है न, आपका mobile भी update होता है, वैसे ही उसने update किया, तो पहला version उसने कब release किया था, 1998 में, और कौन सा version था, C++ 98, 98 क्यों रखा था, because it is released in 98, okay, C++ का पहला version कौन सा है, C++ 98, 98 क्यों रखा, कि उसने कब release किया था, 1998, इसलिए वो है, okay, later versions, 1998 के उसने update किया, और वापस दूसरा update कौन सा किया, C++ 03, C++ 03, और उसमें क्या किया, बग फिक्स किया, जो भी C++ 98 में जो भी बग्स था, मतब बग्स यानि error, problems, वो problem solve किया, और उसने नया version अप्लोड किया, C++ 03, उसके बद वापस उसने नया कोश्टों आड किया, और उसने नया लिया, C++ 11 करके, पापस यसी नये नये features आते गए, और C++ 23 is a latest version for C++, 23 मतलब 2023 में उसने अप्लोड किया, 20 मतलब 20, 20 में उसने अप्लोड किया, 2017 में उसने अप्लोड किया, चेंज किया, ओके, इयर से उसने नाम दिया है, C++ को, समझ मैं है, so this is standardization, now we are moving forward to next slide, that is today, अभी C++ किसके लिए काम आता है, क्या कर सकते हम C++ से, so C++ is widely used in a game development, मेंट, जो भी आप बनाते हो ना, games, game खेलने के लिए, मतलब आप अपजी यूज़ करते हो, और different different games है, तो games बनाने के लिए सबसे effective programming language को इसाथ, C++, because C++ deals with the hardware plus software, okay, उसके बाद system softwares, operating systems, amended systems, and performance critical apps, okay, उसके लिए हम C++ को यूज़ कर सकते हैं, तो समझ मैं है आपको, okay, now let's see basic definition for C++, अगर आप आपको पूचा, what is C++, तो आपको क्या reply देना है, C++, pronounced C++, is an extension of C language, so C++ is extension of C language, it supports object-oriented programming, okay, making it more powerful than C, widely used in game development, operating system, and real-life systems, etc., basic क्या है, C++ is a programming language, which is extension of C language, it supports object-oriented features, and it is more powerful than C, okay, and it is used for game development, it is used in operating system, real-time systems, अभी, games मतलब तोपको पता है, basic, operating system मतलब आप जो यूज़ करते हो, Windows, Microsoft, Linux, वो सब आपको operating system में है, वहाँ आपर हम यूज़ कर सकते हो, C++ हो, वहाँ आपस real-time systems, real-time systems याणि क्या, देखो, यहाँ आपर radar system, होगे, अगर वहाँ से missile आ रहा है, वो real-life ही ना, real-life पर वो जज़ होना चाहिए, कि वहाँ आपर missile आ रहा है, और वापस हमारा missile लाँच होना चाहिए, so this is a real-life systems, वापस airline systems, military applications, वहाँ पर real-time systems लगता है, अब ही पाकिस्तान के तरप से missile आ रहा है, दस गंटे बाद हमें find नहीं करना है कि missile आ रहा है, उसी second पर आपको find करना होते हैं कि वहाँ से missile आ रहा है, so this concept comes in the real-time systems, और वहाँ पर हमें C++ को यूज कर सकते हैं, okay, so this is the example, and from here, our adventure begins, and from next video, we are going to start with unit number one, that is principles of object-oriented programming, thank you.